नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अनुष्का और आप देख रहे हैं R9 भारत अब आप R9 भारत के एप को प्ले स्टोर से भी इंस्टॉल कर सकते हैं साथ ही साथ R9 भारत को फेस्बुक, ट्वीटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो जरूर करें उमीद्द्वार मान महिंदर विश्णोई के लिए जनसभा में शामिल हुए राजीब गांदी कालोनी में जनसभा को संबोदे करते हुए मान सिंँघ विश्णोई और प्रेमा राम चודरी के लिए वोट मांगने के साथी लूनी विधायक महिंदर सिंग विश्णोई और मुख्यमंद्री अशोक गैलोग के विकास कारें उनको बताये कारिक्रम में प्रदीपर गुजार मनीज चौधरी पन्ना नावसायन, चेतन प्रकाशर शेरू, बंशीलाल विश्णोई आदी सभी उपस्तित रहे और नेता के सासा तिस्थाने नागरिकों के भी भीड लग पालिवाल, अन्मान जी, शिरोई, पन्नालाल जी, सेहन, परदीप जी, घुजर, कापी गणमानिये उपस्तित्रे जिनके साथ हमने जनसभा को समोधित किया, महानमेंद्र जी, विश्णोई, पेमाराम जी ने सभी ने सेत्रिय जनता को समोधित करते हैं, पूरण आसवासन करवाए उसी विकास के आदार पर हमें एक तारिकों उन्यवाले मद्दान के अंदर मद्दान करेंगे और राजी गांदी, कोलानी के सभी सेत्रिवासियों ने ये पूरण आसवासन दिया है कि एक सिक्तमबर को अधिक से अधिक हम कांग्रेस पार्टी के पक्स में मद्दा पर हमें दोनों मद्दान करना है दोनों ही उमिदवारों को मद्दान देखर विजई पिनाना है और नाइन भारत के लिए किशन कायात की रिपोर्ट जोधपूर राजस्थान ग्राम पंचयात, खेरुआ द्वारा, ग्राम पगावदा में वैक्सिनेशन से लिका आयोजिन किया गे ग्राम पंचयात, खेरुआ सर्पंच प्रचराज मीना ने बताया कुरून से नागरिकों के बच्चाप के लिए नागरिकों को ओविटशील की प्रतम एवम सेकंड डोज मिलाकर खुल सात सो डोज लगाईगी प्रते आठ बजे से ही टीका करण संधुस्क पर काफी संक्या में बीदा आने लगी थी वेक्सिनिशन प्रोग्राम में रक्टवीर यूवर टीन संस्थापक अंकित प्रजापती वरिस्ट सदस लोकेश, ख्रावदा, गोविंद मेगवाल, अर्विंद खेरुला, आसाराम गोचर, प्रधाना अध्थापक गिराज मीना, रामकुवर खटाना जक्तीश मीना, राद किसान केट में मोट, बाजरा, गौार, मुंफली, मुंग की बुआई करते हैं, इस वार भी जुलाई में बुआई का सलसला शुरू हो गया था, जो कुछ दिन तक चला, सावाल मा में बरसने की उम्मीद थी, जो एक भी बारिश नहीं हुई, प्रती बीगा करीब 2,000 कर दिये, लेकिन मिला कुछ भी नहीं, नलकूपर पर बिजली नहीं मिल रही है, बारिश नहीं होने के करण, फिंचित शेत में पानी कल लेवल नीचे जाने से, नलकूपर में पानी की कमी आ गई, किसान को बिजली कटौती का सामना भी करना पड़ा, ऐसे में आप पर बारिश नहीं, बारिश नहीं हो गई, बीच बोया था, उसी गरम हवाओं ने पूरा नस्ट कर दिया है, तकती धरती बारिश के इंतजार में एक बार फिर बंजर हो गई, किसान के पास कोई चारा नहीं है, दक्षरी पस्ची में हवाओं ने पानी गिरने के आसार भी खत्म कर दिया है, हजारों हेक्टर जमीन में आकाल है, किसानों को अपने परिवार और पश्यों को पेट पालने में बहुत मुश्किल हो रही है, लुरसिंग आजपोई रही त जिला प्रवक्तर भारतिय के सार मोर्चा जेसल मेर का कहना है कि जेसल मेर के किसान खेट दीबाडी से दुकी होकर खेट छोड़ने को मजबूर हो गया है, रभी 2021 को आधी उड़ा कर लेकरी सरकार के मंत्री आया और राहुल गांदी की तरह है, दस दिन में राहा तापता, प्रवेर विंती है कि जो रभी 2021 मार्च रोज भेंकर रात रो तूफान आयो, वो फसला पूरी तरीके से उड़ गये, किसान बरबाद हो गया, सरकार रा दो दो तीन तीन मंत्री आया, वह वाईदो कियो तो राहुल गांदी जी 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 आ दस दिना में कर जो माफ होने रु प्रते किसाना 27,000 रुपिया मिल से, तो किसानां कुछ आस बंदी के साइध 27,000 रुपिया खाद बीज बुएबवाई वास्ते तो मिल से, आज 5 मेंना होया है, कोई रुपिया रों कोई पतो को नी, बीमा कंपनी आया, तो बीमा कुछ 17, 10% किसाना रे बीमो जमा ऊए हो में जीरेर समान नहरा में पाणी नहीं है एक बरसात हुई कुछ छेतर में बुआई भी करी किसाने साइद नहर में पाणी आ जासे ये उमीद रहे साथे और अब राज भी रूटो राम भी रूट गियो एक ही बरसात को नहीं हुई बरसात नहीं होने रिवजे सो फसला सारी सरकार वाइदो जगों की ओभी कोनी निबा रही है रेट चार गुणा बढ़ा दिया विदू कर फलाना कर वो टेक्स यू करे तो महारी सरकार सो निवेदन है कि अगर आप पसूधन और किसान ने बचानों चाओ हो वास्तम है तो तुरत नहरी छेतर में पाणी शुरू करो औ किसाना ने 6 गंटा लाइट तो कम सुकम मिले जे चुनाव होत सरकार गोशना कर दी कि वहाँ लाइट सुनचित की जाए तो क्या जा चुनाव होगे वहीं लाइट मिलेगी तो मेरी हाथ जोड़ के विंती है कि किसानों को समय पे बिजली और पाणी की विवस्ता कराई रभी की वसले आंदी से उड़ गई उसे पहले टीडी चट कर रही और बाद में जो रात आपदा के पेशे वो साहिद जरकार चट करने में लगी है तो मेरा नविदन है कि कुछ किसानों को रात आपदा के पेशे जल से जल दिलाए दिमा कंपनियों को पाबंद करें कि किस R9 भारत को Facebook, Twitter और Instagram पर भी follow जरूर करेंगे